Hello and welcome back to my YouTube channel. I am your host and दोस्त Harsh Dave, back with an another video. चलिए शुरू करते हैं।
स्क्रीन के सामने जो इंग्रेडिएंट आ रहे हैं वो एक बार आप देख लीजिए। याद रखें हमने यहाँ पे अक्का मसूरा बॉईल कर लिया था, तो आप भी ध्यान रखें कि बॉईल कर ले अक्का मसूरा को। अब हम यहाँ पे एक कढ़ाई लेंगे और उसमें तीन चम्मच तेल डालेंगे। तेल थोड़ा गर्म हो जाए तो उसमें हमने यहाँ पे जीरा और राई डाली। याद रखें इनको ब्राउन होने देना है थोड़ा। उसके बाद हमने अदरक और लहसुन बिल्कुल बारीक काटे हुए थे वो डाल दिए। अब यहाँ पे हम दो बड़ी लाल मिर्च डालेंगे। अदरक और लहसुन हल्का सा ब्राउन हो जाए फिर हमने यहाँ पे जो हमने बिल्कुल बारीक कटे हुए प्याज और हरी मिर्च थी वो डाल दिए। इनको भी अच्छे से पकने देना है। थोड़ी देर अच्छे से पकने के बाद यहाँ पे बिल्कुल बारीक कटे हुए टमाटर थे वो इसमें डाल दिए। आप चाहे तो प्याज और टमाटर की ग्रेवी भी बना सकते, वो भी इसमें डाल सकते, बट हमने यहाँ पे बिल्कुल बारीक कटे हुए प्याज और टमाटर ले लिए थे। इनको अच्छे से मिक्स होने देना है और थोड़ी देर ऐसे ही पकने के लिए छोड़ देना है। देख सकते हैं तेल छूटने लगा है। अब हमने यहाँ पे इनको जो हमारा चमचा था उससे ही हमने यहाँ पे इनको बिल्कुल दबा के ग्रेवी की तरह पूरा बारीक कर दिया है। याद रखें इनको अच्छे से पकने देना है और गैस का फ्लो बिल्कुल हल्की फ्लेम पे रखना है। उसके बाद जो हमने बॉईल किए हुए अक्का मसूरा थे वो इसमें हमने मिक्स कर देने। अच्छे से इनको मिक्स कर लेना है।
अच्छे से मिक्स करने के बाद इनको भी थोड़ी देर पकने के लिए छोड़ना है। अब हम इनको थोड़ी देर पकने के लिए छोड़ देंगे। यहाँ पे थोड़ी देर पकने के बाद हमने इसमें हमारे जो मसाला है वो डालने हैं। आधा चम्मच हमने यहाँ पे हल्दी डाल दी है। फिर हमने दो चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर डाला है। अब हमने यहाँ पे एक चम्मच धनिया पाउडर डालना है और फिर आखिर में स्वाद अनुसार नमक। अब इन मसालों को अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर पकने दीजिए। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लिया है। याद रखिए हमेशा मसालों को मिक्स करने के बाद थोड़ी देर पकने के लिए छोड़ ही देना है। अब हम यहाँ पे जो मेन इंग्रेडिएंट अक्का मसूरा मसाला है वो एक चम्मच डाल देंगे और फिर एक चम्मच गरम मसाला वो भी इसमें मिक्स कर देंगे। इनको भी अच्छे से मिक्स करना है। हमने यहाँ पे आधा ग्लास पानी डाल दिया है। याद रखना है बिल्कुल कम ही पानी डालना है, ज़्यादा नहीं यूज़ करना है पानी का, क्योंकि हमने अक्का मसूरा पहले ही बॉईल करके रख दिए थे। अब इनको अच्छे से पकने देना है। थोड़ी देर पकने देने के बाद आप देख सकते हैं हमारे अक्का मसूरा बन के बिल्कुल तैयार हो चुके हैं और ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। Thank you so much for watching this video. अगर आपको पसंद आया please like, share and subscribe and don't forget to hit the bell icon.